आ, उसका वीडियो कॉल आ चुका है, ठीक है। हाय, क्या आपके किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट में आपके पास किसी लड़की की रिक्वेस्ट आई है, किसी भी अननोन लड़की की, और आपने गलती से एक्सेप्ट कर ली हो? तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसा fraud live expose करने वाला हूं जिसमें आजकल बहुत सारे लोग फंसकर अपने पैसे लुटवा लेते हैं। ये fraud किस तरह से होता है मैं आपके साथ live इस video में शेयर करूंगा। ये देखिए, यहां पर साथ में आप मेरी एक व्हाट्सएप चैट देख पा रहे हैं। यहां पर एक नकली आईडी बनाई हुई है एक लड़की ने, जिया शर्मा के नाम से। मैंने उसी नाम से नंबर सेव इसका कर लिया है। और अब ये क्या करेगी, मेरे से पैसे लूटने की कोशिश करेगी। किस तरह से, देखिए इसने लिखा है कि वीडियो कॉल करें, ठीक है। इसके बाद ये लूटने के लिए क्या करते हैं कि अपने आ, कपड़े यानी कि रिमूव कर देते हैं अगले की वीडियो, यानी कि अब ये क्या करेगी, खुद की भी वीडियो रिकॉर्ड कर लेगी, साथ में मेरी वीडियो रिकॉर्ड कर लेगी मेरे से पैसे लूटने के लिए। उसके बाद मुझसे बोला जाएगा कि मैं तुम्हारी इस वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर डालूंगी, तो नहीं तो मुझे इतने पैसे दो, यानी कि ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है। आजकल के बहुत सारे यूथ इस fraud में फंस जाते हैं। खैर, ये इसको ऐसे होगा कि मेरे को ब्लैकमेल करके ये मेरे से पैसे लेगी, बट मैं इसको live ही आप आपके आपके सामने एक्सपोज करूंगा। और आपने भी इस तरह के fraud से खास ध्यान रखना है अपना, ठीक है। तो यहां पर देखिए, ओके, इसके बाद यहां पर मेरी इसके साथ चैट चूट हुई जो भी, और अब मैं इसको मैसेज करता हूं कि ठीक है वीडियो कॉल करो। उसको नहीं पता कि मैं उसकी इस कॉल की रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, शायद वो भी बाद में इस वीडियो को यूट्यूब पर देख ले। साथ में जो भी स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है आप देख पाएंगे, आ, लेकिन यूट्यूब पॉलिसी की वजह से मैं जो भी है सारा कुछ टोटली ब्लर कर दूंगा, आ, ताकि कुछ भी ऐसा आ, ना हो आ, video में जो कि किसी के लिए भी देखना उचित ना हो। तो उसने बोला है कि मैं बेडरूम में जा रही हूँ, गो टू बेडरूम। और अब आप खुद सोचिए, कोई भी एक अननोन लड़की आपको सोशल मीडिया अकाउंट पर मैसेज कर रही है और और कोई बातचीत तो हुई भी नहीं, डायरेक्ट सीधा ही जानू मानू और बाकी सब। तो फ्रेंड्स, यही आज मैं बहुत सारे यूथ को अवेयर करने के लिए इस तरह का मेरे साथ ये पहला एक्सपीरियंस है। हालांकि मैं इस तरह के fraud की वीडियो आज से छह महीने पहले भी बना चुका हूं, बट मेरे साथ ये फर्स्ट टाइम है जो मैं live एक्सपोज आपके सामने करूंगा। अब वो क्या करेगी, खुद के कपड़े रिमूव करके साथ में मेरा वीडियो रिकॉर्ड कर लेगी मुझे ब्लैकमेल करने के लिए। बट आपको इसमें डरने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने एक स्टेप गलत नहीं करना है, आपने खुद के कपड़े रिमूव नहीं करने हैं। अभी उसका वीडियो कॉल आएगा, और साथ में ही आप स्क्रीन पर live देख पाएंगे, लेकिन आ, कोई भी अनुचित चीज मैं नहीं दिखाना चाहूंगा, इसलिए टोटली ब्लर रहेगा video तो। लेकिन आपको इससे काफी चीजें और जो आ, मैं एक्टिंग भी करूंगा डरने की कि नहीं प्लीज ऐसा मत करना, इसको सोशल मीडिया पर शेयर मत करना, ये वो, तो मैं डरने की पूरी एक्टिंग करूंगा ताकि उसको लगे कि ये भी मुर्गा फंस गया है। और उसके बाद देखेंगे कि किस तरह से डराया धमकाया जाता है या फिर किस तरह से blackmail करने की कोशिश की जाती है। तो मैं डरने का भी पूरा नाटक नाटक करूंगा, उसको कोशिश करूंगा कि उसको शो ना हो। आ, उसका video call आ चुका है, ठीक है। हाय, कहां से हो आप? अरे माइक तो ऑन कर लो अपना, माइक तो ऑन कर लो आपका। तो फ्रेंड्स देखा, जैसा मैंने आपको बोला था, मैंने live आपको दिखाया है, मैंने video तो ब्लर कर दिया, लेकिन टोटली लड़की ने अपने ऊपर वाले कपड़े निकाल दिए थे, remove करके न्यूड। अब उसने साथ में मेरा स्क्रीन के video रिकॉर्ड कर लिया। अब क्या है, आ, बेबी बोलो मत। अच्छा, तो अभी उसने blackmail करना शुरू नहीं किया, तो मैं भी प्यारे प्यारे मैसेज ही उसको करता हूं। इस तरह का पहला video होगा जो आप live देख पा रहे होंगे जिसमें blackmail करने की कोशिश की जाएगी और मैं live आपको expose करके दिखा रहा हूं। अब देखो, आ, अब उसने क्या वो तरीका अपनाया है, तुम दिखाओ, समझते हो ना आप, यानी कि आप भी अपने कपड़े remove कर दो। ये गलती किसी भी यूथ ने नहीं करनी है, क्योंकि इसके बाद आप इसमें बुरी तरह से फंस जाओगे, ठीक है। तो मैं ये तो बिल्कुल नहीं मानने वाला, तो मैं इसको आ, कुछ भी टालने की कोशिश करता हूं, फिर देखता हूं कि क्या सिर्फ अपनी video के दम पर ये blackmail करने की कोशिश करती है। उसको गधी को अभी तक ये भी नहीं पता चला कि मेरे यहां पर माइक लगे हुए हैं, खुद की अपने उसमें पूरी तरह से लगी हुई है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, वो कुछ सेकंड वहां पर बैठी और इसके बाद वहां से उठकर चली गई। फिर यहां पर वही बार बार कोशिश की जाएगी कि तुम भी अपने कपड़े उतारो, यानी कि मेन टारगेट क्या है, video रिकॉर्ड करना और blackmail करना, ठीक है। इसी वजह से मैं यूथ को अवेयर करने के लिए live ये video रिकॉर्ड कर रहा हूं। नहीं जानू, मुझे तो शर्म आती है, मैं क्यों अपना video रिकॉर्ड करवाऊं। <laughs> और भाई इतनी ठंड है, आज क्या तारीख है, 12 जनवरी, बारह, बारह जनवरी है आज, कड़ाके की ठंड पड़ रही है भाई, पागल हूं क्या कपड़े उतारने के लिए? <laughs> ये तुम्हारा जानू मानू मैं सब समझता हूँ कि <laughs> क्या होने वाला है, तो आ, मैं भी तो दिखा रही हूँ जानू, तो ठीक है। ये आ, सारा यानी कि टोटली वही खेल चल रहा है कि कब सक्सेसफुल हो पाते हैं, ठीक है। आप मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते, अरे जान ना पहचान। <laughs> किसी भी अननोन का मैसेज आ गया, ठीक है, चलो खुद तो जो चीज वो कर रहा है कर रहा है, अपने से भी करने को कह रहा है, जान ना पहचान, ठीक है, तो मैं काहे का ट्रस्ट करूं। और बहुत सारे यूथ इसी चीज में फंस जाते हैं, उनको नहीं पता होता, लड़की देखी नहीं कि उसके बाद सीधा बस दिमाग काम करना बंद किया और कोई ना कोई गलत अपनी चीज रिकॉर्ड करवा ली। <laughs> बेबी यार ऐसे मजा नहीं आएगा, तुम भी दिखाओ साथ में। <laughs> नहीं मैं नहीं कर सकता भाई। <laughs> आप मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते यार, आप हो कौन, बोलो नहीं। चलो कोई नहीं, उनको भी खेलने दो, आप भी खेल रहे हैं। तो ये सोचते हैं कि शायद हम जिसके पास भी इस तरह के मैसेज करके किसी को भी इस तरह से फंसा लेंगे, फिर उसको ब्लैकमेल कर लेंगे, बाय हो गई। अब ये बाय इसलिए हो गई क्योंकि मैं इनके जाल में नहीं फंसा। मेन इनका टारगेट क्या था कि सामने वाले के भी कपड़े उतरवाकर उसकी भी वीडियो रिकॉर्ड करवा लो। अब अगर मैं यहां पर गलती कर देता, यानी कि मुझे इस fraud के बारे में ना पता होता, मैं भी अपनी टी शर्ट या फिर अपनी पैंट वगैरह रिमूव करके इस तरह का वीडियो रिकॉर्ड करवा लेता, उसके बाद डायरेक्टली ये वीडियो जाता है। बहुत सारे छोटे बच्चे और बहुत सारे बड़े लोग इस तरह के fraud में फंसे हैं। मेरे एक एडवोकेट फ्रेंड ने मेरे पास स्पेशली सबसे पहले इस fraud के बारे में बताया था, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है। लेकिन अब ये मेरे साथ खुद के साथ ये fraud करने की कोशिश की गई। तो यहां पर देखिए इसने मेरा नंबर भी ब्लॉक कर दिया, ऊपर देखिए फोटो चली गई है, नंबर ब्लॉक कर दिया इसने, यानी कि टारगेट अचीव नहीं हो पाया। लेकिन मैं आपको इस चीज से फुली अवेयर करना चाहूंगा कि कभी भी किसी भी अननोन की रिक्वेस्ट आपके पास आती है तो कोई भी ऐसा गलत स्टेप मत उठाएं। अब मान लीजिए आपने गलती से अपना कोई ऐसा वीडियो रिकॉर्ड करवा लिया, उसके बाद ये वही वीडियो का क्लिप रिकॉर्ड करके आपके पास भेज देंगे और उससे आपके आपसे पैसों की डिमांड करना शुरू हो जाएगी, ठीक है। आपको ब्लैकमेल किया जाएगा कि नहीं तो आपकी वीडियो हम यूट्यूब पर डालेंगे, फेसबुक पर डालेंगे। पहली बात तो वहां पर भी कोई वीडियो डलती नहीं और ना ही कोई पैसे देने से इसका सोल्यूशन होता है, क्योंकि जब तक इनको लगता है कि ये बंदा पैसे दे सकता है उसको ये लूटते रहते हैं, लूटते रहते हैं, लूटते रहते हैं। लेकिन जब एक एंड टाइम आ जाता है, जब इनको पता चल जाता है कि अब तो ये बिल्कुल नहीं दे सकता पैसे, उसके बाद ही उसका पीछा छोड़ा जाता है। लेकिन बहुत बुरी तरह से पीछा उसका करते हैं, जब तक उसको लूटा जाए तब तक उसको लूटते रहते हैं। तो कभी भी ऐसी गलती मत करें।
और मैंने बिल्कुल live आपको एक्सपोज करके दिखाया है ये वाला fraud. जितना हो सके आपके जो भी सोशल मीडिया अकाउंट आपके बने हो वहां पर अपने हर फ्रेंड के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि ऐसे किसी भी fraud बंदे के उनको लूटने से पहले ये अवेयरनेस वाला वीडियो किसी बच्चे के पास पहुंचे या फिर किसी भी बड़े के पास पहुंचे, क्योंकि कई बच्चे या फिर बड़े तो सुसाइड जैसे स्टेप तक भी चले जाते हैं अगर उनके साथ भी इस तरह के blackmail करने की कोशिश की जाती है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और लाइक करके भी जरूर सपोर्ट करेंगे ताकि यूट्यूब भी ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये वीडियो सजेस्ट करे। और अगर आप पहली बार mr growth यूट्यूब चैनल की इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप साथ में क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूं वो वीडियो आपका मिस ना हो। और हम बहुत जल्द मिलेंगे ऐसे ही किसी और नए वीडियो के साथ।